Hello everybody, petrol pump selection process 2023 का मेरा फर्स्ट वीडियो में मैक्सिमम लोगों को ये सवाल था कि petrol pump स्टार्ट करने के लिए कितना खर्चा आएगा, what can be the minimum to minimum investment for all this type of dealership, sir total overall investment कितना होगा, डीसी साइड पंप में एक एक चीज समझाइए कि टोटल खर्चा कितना आएगा, सर रूरल petrol pump कितना अमाउंट में ओपन हो जाएगा। और इसीलिए आज का वीडियो में मैं डीसी और बी साइड लोकेशन में petrol pump शुरू करने के लिए कितना खर्चा आएगा वो मैं पॉइंट टू पॉइंट डिस्कस करने वाले हैं। और आपको ये बी साइड लोकेशन में कितना खर्चा आएगा वो आपको समझ में आ जाएगा, तो आपको ए साइड और सीएफएस साइड में कितना खर्चा आएगा वो भी आपको समझ में आ जाएगा। और आज का वीडियो में बनाने के लिए चार अलग-अलग petrol pump डीलर से बात किए और समझे कि petrol pump शुरू करने के लिए एक्चुअल कितना अमाउंट खर्चा होता है और इनिशियली क्या-क्या चीज़ों में आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, कौन सा चीज़ों में आपको बाद में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए और आज का दिन में petrol pump में प्रॉफिट कितना आता है। तो अगर आप 2023 में petrol pump सिलेक्शन प्रोसेस में आप पार्टिसिपेट करने वाले हैं और आपका मन में ये सब डाउट्स है तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाले हैं, क्योंकि आज का वीडियो में आपको जो भी डेटा यहाँ पे मिलेगा वो कुछ भी थियोरेटिकली नहीं रहेगा और जो एक्चुअल आपको खर्चा petrol pump में आता है वो आपको देखने के लिए मिलेगा। तो ये petrol pump शुरू करने में कितना खर्चा आता है ये जानने का पहले हम लोग जान लेते हैं कि ये petrol pump से आपको मंथली कितना प्रॉफिट आएगा। और ये जानने के लिए मैंने एक तेलंगाना का petrol pump dealer mister Radha Krishna से बात की है, जिसका तेलंगाना में रूरल एरिया में बी साइड का एक petrol pump है और उसका petrol pump से आज का दिन में उसको 105 केएल पेट्रोल और डीजल सेल्स होता है। तो उसको मंथली एवरेज 40,000 लीटर पेट्रोल और 65,000 लीटर डीजल सेल्स होता है। तो आज का दिन में petrol pump डीलर को पर लीटर पेट्रोल और डीजल में कितना मार्जिन आ रहा है वो जान लेते हैं। जैसे कि ये बी साइड petrol pump में अभी पर लीटर पेट्रोल में मार्जिन आ रहा है थ्री रुपीज फोर्टी फाइव पैसा और डीजल में पर लीटर मार्जिन आ रहा है टू रुपीज फिफ्टीन पैसा। और ये ए साइड petrol pump में ये मार्जिन फिफ्टीन टू ट्वेंटी रुपीज कम रहता है। तो इस हिसाब से मिस्टर राधा कृष्णा का जो बी साइड petrol pump है उसको पेट्रोल से जो प्रॉफिट आ रहा है वो forty thousand into three point four five rupees यानी कि one lakh thirty eight thousand और डीजल से sixty five thousand into two point one five rupees equals to one lakh thirty nine thousand seven fifty rupees per month उसको प्रॉफिट आ रहा है। और साथ में उसको पेट्रोल और डीजल का सेल का हिसाब से उसको कंपनी से मंथली अराउंड थर्टी फाइव थाउजेंड तक डीलर कमीशन भी मिलता है। तो ये एक्सपेंडिचर का पहले उसको मंथली प्रॉफिट आता है one lakh thirty eight thousand petrol से, one lakh thirty nine thousand seven fifty rupees diesel से एंड डीलर कमीशन थर्टी फाइव थाउजेंड उसको मिल जाता है। तो यानी कि टोटल उसको three lakh twelve thousand seven fifty rupees expenditure के पहले प्रॉफिट आ जाता है। और आप जान लेते हैं उसका एक्सपेंडिचर क्या-क्या रहता है। जैसे कि वो फोर डिलीवरी बॉयज और एक अकाउंटेंट को लगाया जिसमें उसको अराउंड सिक्सटी थाउजेंड तक खर्चा हो जाता है।
और एक आदमी वो हाउसकीपिंग के लिए लगाया जिसमें उसको टेन थाउजेंड तक खर्चा होता है और उसका इलेक्ट्रिसिटी बिल टेन थाउजेंड तक आता है और मेंटेनेंस एंड अदर कॉस्ट उसको फिफ्टीन थाउजेंड तक खर्चा आता है। तो टोटल उसको नाइन्टी फाइव थाउजेंड रुपीज तक खर्चा आ जाता है। तो ये पूरा एक्सपेंडिचर छोड़ के उसको जो प्रॉफिट अभी आता है वो three lakh twelve thousand seven fifty minus ninety five thousand यानी कि two lakh seventeen thousand seven fifty rupees per month. तो आपका Petrol Pump से मंथली हंड्रेड के एल यानी कि वन लाख लीटर पेट्रोल और डीजल मिला के सेल्स होता है तो लगभग two lakh rupees per month आपको प्रॉफिट आएगा। तो ये Petrol Pump से मंथली आपको प्रॉफिट कितना आएगा ये आपको समझ में आ गया होगा। तो आप देखते हैं कि ये Petrol Pump शुरू करने में आपको खर्चा कितना आएगा। तो ये लॉटरी और बिडिंग प्रोसेस में एक बार Petrol Pump में सिलेक्शन का बाद आपको letter of intent and petrol pump का ड्राइंग आपको ऑयल मार्केटिंग कंपनी से मिल जाएगा। और ये ऑयल मार्केटिंग कंपनी द्वारा जब आपका field verification and document verification जब होता है तब उस टाइम में आपको एक पैसा भी देने का जरूरत नहीं है। तो ये letter of intent and petrol pump drawing आपको मिलने का बाद आपको खर्चा कहां कहां पे आएगा वो अभी देखते हैं। तो आपको ये ऑयल मार्केटिंग कंपनी से लेटर ऑफ इंटेंट मिलने का बाद आपका जो ऑफर लैंड है उसको रेवेन्यू डिपार्टमेंट से एग्रीकल्चर लैंड से नॉन एग्रीकल्चर लैंड में कन्वर्सन कराना है, जिसमें आपको फिफ्टी थाउजेंड से वन लाख रुपीस तक आपको खर्चा आएगा। फिर आपका लैंड का कन्वर्सन होने का बाद आपका लैंड को आपको फिलिंग कराना है, लेवलिंग कराना है और उसका बाद आपको सेल्स रूम बनाना है, टॉयलेट बनाना है, स्टोर रूम बनाना है, कंपाउंड वॉल देना है। फिर आपका ऑफिस के लिए आपको फर्नीचर खरीदना है, कंप्यूटर्स खरीदना है और ये सब में आपको 25 टू 30 लाख रुपीस तक आपको खर्चा आएगा। और ये अमाउंट आपका लोकेशन और आपका लोकेशन का साइज का ऊपर थोड़ा वेरी करेगा, बट मिनिमम आपको 25 टू 30 लाख रुपीस तक खर्चा आपको आएगा ही आएगा। फिर आपका ये Petrol Pump शुरू करने में जो मेन खर्चा आता है वो है आपका अलग-अलग अथॉरिटीज से जो no objection certificate and licence लेने के लिए जो खर्चा आता है। तो ये अलग-अलग अथॉरिटीज से नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट मिलने के लिए कितना खर्चा आता है वो जानने का पहले आपको ये जानना जरूरी है कौन सा कौन सा अथॉरिटीज से आपको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लेना होता है। तो आपको Petrol Pump शुरू करने का पहले जैसे कि आपको पुलिस डिपार्टमेंट से आपको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लेना है, फिर आपको फायर डिपार्टमेंट से आपको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लेना है, फिर आपका लोकेशन ग्राम पंचायत में है तो ग्राम पंचायत से और म्यूनिसिपल लिमिट से है तो म्यूनिसिपल से आपको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लेना है, फिर आपका रेवेन्यू डिपार्टमेंट से आपको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लेना है और आपका साइट नेशनल हाईवे में है तो national highway authority of India से आपको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लेना है और आपका site state highway, district road, rural road में है तो आपका रोड्स एंड बिल्डिंग डिपार्टमेंट और पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट से आपको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लेना है। और जब आपको ये सब अथॉरिटीज से आपको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट मिल जाता है तब फाइनली आपको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लेना होता है डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट और डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर से।
अगर आपका site state highway, rural road और डिस्ट्रिक्ट रोड में है तो ये सब नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लेने के लिए आपको लगभग three to four lakhs rupees तक खर्चा आएगा। और अगर आपका साइट नेशनल हाईवे में है तो ये सब अथॉरिटीज से नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लेने के लिए लगभग आपको five to six lakhs rupees तक आपको खर्चा आएगा। क्योंकि ये national highway authority of India से एनओसी लेना थोड़ा डिफिकल्ट होता है और इसीलिए मैक्सिमम लोग national highway authority of India से एनओसी लेने के लिए कोई थर्ड पार्टी एजेंसी से कांटेक्ट करते हैं और उसका हेल्प से वो national highway authority of India से एनओसी इजीली ले लेते हैं और इसीलिए थर्ड पार्टी एजेंसी को थोड़ा आपको ज़्यादा अमाउंट देना पड़ सकता है। तो ये petrol pump सिलेक्शन का बाद जो भी मेरा वीडियो और लाइव स्ट्रीम रहेगा उसमें मेरा पास कुछ थर्ड पार्टी एजेंसी का कुछ कॉन्टैक्ट रहेगा तो मैं आपका साथ शेयर कर दूंगा ताकि आप easily national highway authority of India से आप एनओसी ले सके। फिर आपको ये सब डिपार्टमेंट से एक बार नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट यानी कि एनओसी मिल जाता है। उसका बाद ऑयल मार्केटिंग कंपनीज ने dispensing unit, underground fuel tankage, server unit आपका साइट पे सेटअप करते हैं और इसके लिए आपको एक रुपया भी देने का जरूरत नहीं है। और ये petrol pump शुरू करने का पहले आपको एयर कंप्रेसर एंड जनरेटर आपको लेना होता है, जिसमें आपको ज़्यादा खर्चा इनिशियली नहीं करना है, क्योंकि ये सब इक्विपमेंट्स आपको बाद में आपको सब्सिडाइज रेट में आपको ऑयल मार्केटिंग कंपनी से मिल जाता है। और ये सब्सिडी के लिए आप कब एलिजिबल होंगे और ये सब्सिडाइज रेट में आपको ऑयल मार्केटिंग कंपनी से क्या-क्या मिलता है वो मैं वीडियो का एंड में बताएंगे। तो आपको एयर कंप्रेसर एंड जनरेटर लेने के लिए आपको इनिशियली लगभग वन लाख रुपीस तक ही आप इनिशियली खर्चा करिए। फिर आपको petrol pump स्टार्ट करने के लिए आपको कुछ डिपार्टमेंट से लाइसेंसेस लेना पड़ता है, जैसे कि जो भी डिस्पेंसिंग यूनिट्स है उसको स्टैंपिंग कराना होता है वेट्स एंड मेजरमेंट डिपार्टमेंट से। फिर आपको लेबर डिपार्टमेंट से लेबर लाइसेंस लेने का जरूरत पड़ता है। फिर आपको डिस्ट्रिक्ट सिविल सप्लाई ऑफिसर से आपको फॉर्म भी लाइसेंस लेना होता है। और ये सब लाइसेंस लेने के लिए आपको लगभग one to one point five lakhs rupees तक आपको खर्चा आएगा। और ये एनओसी और ये लाइसेंस लेने के लिए जो भी आप मैं खर्चा मैं आपको बता रहा हूं, ये बिल्कुल ही एक्चुअल अमाउंट मैं आपको बता रहा हूं। फिर आपका साइट में लाइटिंग एंड इलेक्ट्रिक कनेक्शन के लिए लगभग फिफ्टी थाउजेंड तक आपको खर्चा आएगा। और petrol pump शुरू करने का पहले मेन जो खर्चा आता है वो है आपका सिक्योरिटी डिपॉजिट अमाउंट आपको ऑयल मार्केटिंग कंपनीज को डिपॉजिट करना होता है। और ये सिक्योरिटी डिपॉजिट अमाउंट कुछ कैटेगरी वाइज कुछ ऐसा होता है जो आप कैटेगरी वाइज आप देख सकते हैं। तो ये बी साइड के लिए टोटल अमाउंट कैलकुलेट करने के लिए मैं सिक्योरिटी डिपॉजिट अमाउंट यहाँ पे मैं फाइव लैक्स रुपीज ले रहा हूँ। और ये लॉटरी और बिडिंग प्रोसेस पे एक बार सिलेक्शन होने का बाद आपको टेन परसेंट ऑफ ये सिक्योरिटी डिपॉजिट अमाउंट आपको ऑयल मार्केटिंग कंपनीज को भरना पड़ता है। और उसका बाद ही आपका ये फील्ड वेरिफिकेशन प्रोसेस और ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रोसेस आपका शुरू होता है। तो आपका केस में फाइव लाख रुपीस आपका सिक्योरिटी डिपॉजिट अमाउंट है तो आपका fifty thousand rupees oil marketing companies को ऑनलाइन आपको डिपॉजिट करना होता है और उसका बाद आपका ये फील्ड वेरिफिकेशन प्रोसेस आपका स्टार्ट होगा। फिर आपको ये Petrol Pump शुरू करने का पहले जो मेन कैपिटल आपको जरूरत होता है वो है वर्क, वर्किंग कैपिटल आपके पास रहना चाहिए। और ये वर्किंग कैपिटल वो अमाउंट होता है जो आपको Petrol Pump शुरू करने का पहले मिनिमम क्वांटिटी पेट्रोल और डीजल ऑयल मार्केटिंग कंपनी से आपको लेना होता है। जैसे कि आज का दिन में इंडियन ऑयल का पास 12,000 लीटर का टैंकर अवेलेबल है, तो फर्स्ट टाइम आप 4000 लीटर पेट्रोल और 8000 लीटर डीजल लेके आप आपका Petrol Pump स्टार्ट कर सकते हैं और इसमें आपको मिनिमम 12 लाख रुपीस तक खर्चा आएगा। तो मैं अभी समराइज करूं तो Petrol Pump शुरू करने में आपको जो खर्चा आएगा वो कुछ ऐसा है, जैसे कि आपका लैंड का कन्वर्सन करने के लिए 1 लाख रुपीस, आपका लैंड का डेवलपमेंट यानी कि सेल्स रूम बनाना, लेवलिंग करना, कंपाउंड वॉल, स्टोर रूम बनाना, टॉयलेट बनाना, इसके लिए 25 टू 30 लैक्स यानी कि 25 लैक्स, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लिए अराउंड 5 लैक्स, फिर डिस्पेंसिंग यूनिट अंडरग्राउंड टैंकेज के लिए आपको कुछ भी अमाउंट देने का जरूरत नहीं है। फिर आपको डिपार्टमेंट से लाइसेंसेस लेने के लिए 1.5 लैक्स, एयर कंप्रेसर जनरेटर लेने के लिए 1 लैक्स, सिक्योरिटी डिपॉजिट अमाउंट आपको 5 lakhs and working capital around 5 lakhs rupees तक आपको आएगा। और ये सब मिला के टोटल अमाउंट आपको 50.5 लैक्स रुपीस तक आता है। तो ये Petrol Pump शुरू करने के लिए मिनिमम आपको 50 लैक्स रुपीस तक आपका पास रहना चाहिए। और ये वर्किंग कैपिटल सीएफए साइट के लिए कंपनी ने बहुत ही लो इंटरेस्ट यानी कि 7 टू 8% इंटरेस्ट रेट में आपको मिल जाएगा। और अब बी साइट और ए साइट के लिए भी आप बैंक से बिजनेस लोन ले सकते हैं। फिर आपका Petrol Pump से एक बार 300 के एल पर ईयर यानी कि 3 लाख लीटर पर ईयर आपका सेल्स आपका हो जाता है, पेट्रोल और डीजल मिला के आपका सेल्स आप अचीव कर लेते हैं, तो आप सब्सिडी के लिए आप एलिजिबल हो जाते हैं। और एक बार आप जब सब्सिडी के लिए एलिजिबल हो जाते हैं तब आपका Petrol Pump का जो भी डेवलपमेंट आप करते हैं उस डेवलपमेंट के लिए 60% तक आपको कंपनी से सब्सिडी आपको मिल जाता है। जैसे कि आपका Petrol Pump में आप रूफ यानी कि कैनोपी आप लगाना चाहते हैं जिस, जिसमें अराउंड 15 टू 16 लाख रुपीस तक खर्चा होता है, उसमें भी आपको 60% तक आपको सब्सिडी आपको कंपनी से मिलेगा। फिर आप अच्छा क्वालिटी का जनरेटर, सोलर पावर इंस्टॉलेशन करना चाहते हैं, फिर आप नाइट्रोजन बेस्ड एयर कंप्रेसर लेना चाहते हैं, फिर आप वाटर कूलर लगाना चाहते हैं, ड्राइव वे बनाना चाहते हैं, पेवर ब्लॉक लगाना चाहते हैं, सब में आपको 60% तक आपको सब्सिडी मिल जाएगा। मान लीजिए इस, ये सब डेवलपमेंट के लिए आपको 30 लाख रुपीस तक खर्चा आएगा, तो आपको 18 लाख रुपीस आपको कंपनी से मिलेगा और 12 लाख रुपीस आपको, अ, खर्चा करना पड़ेगा। तो ये Petrol Pump स्टार्ट करने का टाइम में ये सब चीजों में आप खर्चा मत करिए, क्योंकि बाद में आपको कंपनी से ये सब चीजों के लिए आपको सब्सिडी मिल जाएगा और ये सब्सिडाइज्ड रेट में आप आपका Petrol Pump को डेवलप करके आप बाद में आपका सेल्स बढ़ा सकते हैं। और इसका अलावा भी और कुछ डाउट है तो चैनल को आप सब्सक्राइब करिए, क्योंकि मैं जल्दी ही लाइव स्ट्रीम में आने वाला हूं। आपका जो भी सवाल रहेगा वहां पे आप कर सकते हैं, मैं आपको फेस टू फेस आपको सवाल का आंसर देंगे। और वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। Thank you, thank you very much.